तो चलिए आजम बहुत ही टेश्टी सूजी और आटे की पूरी बनाते हैं यहाँ पर मैंने दो कटोड़ी के करीब आटा ले लिया है यहाँ पर मैंने गेव काटा लिया है अब इसमें एक कटोड़ी सूजी डाल देंगे अब हम इसमें दो चम्मश्ट चिली फ्लैक्स डालेंगे, फ्रेंट से अगर आपके पाद चिली फ्लैक्स नहीं हो तो अपर гëlबट्टे में कूट कर jagに भिए फ्रेंगे चिली फ्लैक्स घर्ल के बना सकते हैं, अब इसमें अब हम टेश्ट कर Zugahled नमक डालेंगे, beiden इसमें थो जीरा भी डाल सकते हैं इस पर हम एक चमच अजवाइन डालेंगे और आप चाहें तो यहाँ पर ऑईल भी डाल सकते हैं देखिए हमने बहुत ही अच्छा यह आटा को गूत लिया है देखिए हमें ऐसे आटे को इदा मेचे तरीकी से सॉफ्ट गूत लेना है यहाँ पर मैंने कड़ाई लिया अब हम कड़ाई को गरम हो निकले रख देंगे इससे मैं रिफाइन का तेल डाल रहे हूं आप कोई भी कुकिंगर ले सकते हैं आप यहाँ पर मुमफली का तेल या फिर सरसो का तेल कुछ भी ले सकते हैं उसमें आप फ्राइ कर सकते पूड़ी को देखिए मैंसे छोटी छोटी लोई या लेंगे देखिए मैंसे छोटी छोटी लोई ले लिने और इसे छोटी छोटी में पूरी पिल लेना है अब जीतना छोटा छोटा पूरी लेंगे देखिए हम पूरी योग अच्छे तरीके से बेल लेंगे हम देखिए सारे पूरी को हमने बेल लिया है अब यहाँ पर मैंने कड़ाई को गरम होने के लिए डाल देखिए हम छोटी सी एक लोई डालेंगे देख लेंगे कि अब पूरी या मतलब तेल अच्छे तरीके से गरम हो एक ने हमारा तेल अच्छे तरीके से गरम हो गया अब इसमें पूरी या डाल देंगे देखिए ऐसे हमें से किनारे किनारे से पूरीयों को डालना है हमें थोड़ा में तेल जादा गरम हो गया है तो यहाँ पर मैं गैस का फ्लेम स्लो कर दूंगी अधर मीडियम कर दूंगी इसे अब हम निकाल लेंगे एक टीसू पेपर पे ऐसे ही करके हम अपने और पूरीयों को फ्राई कर लेंगे देखिए अभी हमने गैस के फ्लेम को मीडियम रखा हुआ है ह judgment मेुआ हम आँ हम सब देख सकते में पूरीया कितने अच्छे तरह का इस फोंड़ रहे है क्योंकि हम ने इसे एंदा हम एक ही सेएप में बेला है , मैं पूरिया अगर अपकी पूरिया च्छोटे चोटे बेलेंगे तो पूड़िया बहुत अच्छी तरीकी से फोलती है और देखने में भी बहुत सुदर दिखती है जिए कि अगर आपको मिने वीडियो पसंद आता होगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और यह अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर अब बैल आइकन को प्रेस कर दें जिसी कि जो भी मैं न्यू वीडियो लेकांगे अब को नोटिफिकेशन चला जागा ऐसी करके अब अब अपनी सभी पूडियों को फ्राइ कर लेंगे करें आकला यह. है LE United什么 इंकारं अगर आपको चाहे तो अगर्वाइस आपको पेसन खाना पसंद नहीं है तब शेक्ट गेव के आटे से सुझी बीपूडियों सकती है कि बहुत चादर टेश्टी लगता है आप इसे बच्चों को टिफिन में भी दे सकते हैं या फिर ऐसे आप नास्ते में बना सकते हैं या भी इसे आप चाय पे भी बना के खा सकते हैं बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगता है देखिए हम एक के करके अच्छे तरीकी से अपने पूड़ियों को फ्राइ कर ले रहे हैं फ्रेंट्स आप देख सकते हैं हमारी पूड़िया एक भी फट नहीं रही है और नहीं, हमारी कोई पुड़ी ऐसा नहीं कि नहीं फूली है, हमारी सारी पुड़ी पुली हुई है, क्योंकि हमने आटा को गुत लिया और इसे रेश्ट करनी के लिए हमने पांस मिनट के लिए रख दिया, फ्रेंट्स अब कोई भी अगर पुड़ी को बना रहे हैं, तो आ इसे में गोल्डन व्राउन होने तक ही फ्राइब करना है, फ्रेंट्स अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल के जरूर से सब्सक्राइब कर देना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, ज्यादा ज्यादा फ्रेंट्स और फैमली में शेयर कर देना, यह थोर में पूरी साइज में बड़ा था, इसलिए मैंने इसे एक ही फ्राइब किया, जिसी की बहुत ही बढ़े तरीके से फ्राइब हो जाए, इसी करके हम अपनी सभी पूरियों को फ्राइब कर लेंगे, देखिए फ्रेंट्स मैंने इतनी कम तेल में इतनी सारी पूरियों बना ली, अगर आप छोटे छोटी पूरियों को बेलते हैं, तो कम तेल में भी अच्छे तरीके सा पूरियों फोल जाती हैं, बन भी जाती हैं अच्छे तरीके से, हम देख सकते हैं फ्रेंट सामें पूरी है बहुत ही अच्छी फूली फूली बनी है देखिए अब इसे हम आज आलू गोभी की सब्सक्राइब करेंगे आप चाहे तो इसे बच्छों को टिफी में भी दे सकते हैं अचार के साथ या फिर आप इसे ऐसे भी इन्जॉय कर सकते हैं चाहे के साथ बहुत ही ज़्यादा टेश्टी लगेगा तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक कर देना बहुत इजी रेसिपी है फ्रेंट घर पी बना सकते हैं थैंक्स फूर वाचिंग बबाई झाल